तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैंने आपको दिखाया है बना के एक ऐसा glue जिसकी मदद से आप अपने घर की जो छत की लीकेज होती है या पानी की टंकी की लीकेज या कूलर की लीकेज या और भी बहुत सारी लीकेज उसे रोक सकते हो। तो फ्रेंड्स, इसको बनाने के लिए आपको ज़रूरत होगी पेट्रोल की, और पेट्रोल को आप किसी भी बर्तन में निकाल लीजिए, फिर वो चाहे मेटल का हो या शीशे का। तो मेरे पास ये शीशे का एक बाउल था और इसके अंदर मैंने पेट्रोल थोड़ा सा निकाल लिया है, और पेट्रोल की मात्रा आपको इतनी लेनी है जितनी कि आपको ज़रूरत हो। और इसकी मदद से फ्रेंड्स हम बनाएंगे एक ऐसा super glue जिसकी मदद से आप घर की किसी भी लीकेज को रोक सकते हो। तो ये आप मेरे हाथ में देख रहे हो thermocol. Thermocol का हमने एक पीस ले लिया है और पेट्रोल के अंदर इसको इस प्रकार रख देना है, आपको कुछ नहीं करना है, ये पेट्रोल के अंदर ऑटोमेटिक पिघलने लगेगा। और ये किसी भी मार्केट में किसी भी शॉप पर बड़ी आसानी से मिल जाएगा। और जो टॉयज़ की जो शॉप होती है उस पर आप जाओगे तो ये बड़ी आसानी से मिल जाएगा, क्योंकि वो लोग पैकिंग करते हैं। या फिर आपके घर में जो एसी, फ्रिज, वॉशिंग मशीन या कुछ और आता है तो उसके अंदर ये पैकिंग में लगा हुआ होता है। अगर आपके घर में वेस्टेज पड़ा हो तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो यहाँ पर देखो, ये मैंने इसका एक पीस का टुकड़ा रख लिया है इसके अंदर, और इससे आप क्या-क्या चिपका सकते हो मैं आपको बता देता हूँ। तो इससे अगर आपके घर पे जो पानी की टंकी होती है अगर वो चू रही है या टूट गई है तो इसकी मदद से आप उसको चिपका सकते हो। या आपके घर में जो प्लास्टिक का कूलर होता है अगर वो टूट गया है उसे चिपका सकते हो। प्लास्टिक का फ़ैन होता है, यानी प्लास्टिक का कोई भी मटेरियल हो उसके लिए तो बहुत ज़बरदस्त ये glue है। और उसके बाद ईंट, पत्थर, लोहा या कुछ भी जो भी हो। तो चलिए अब हम इसको glue को तैयार कर लेते हैं। और यहाँ मैं वीडियो की थोड़ी सी स्पीड बढ़ा देता हूँ क्योंकि थोड़ा टाइम लग रहा था इसको glue को मेल्ट करने के लिए, बनाने के लिए। तो फाइनली जो अब हमारी जो हमारा पेट्रोल था वो इसके अंदर हमने जो thermocol है इसको मिक्स कर लिया है और थोड़ा सा इसको अच्छे से मिक्स करके पाँच या दस मिनट के लिए इसको रख दें, ताकि जो thermocol इसके अंदर है वो जो पेट्रोल है उसको अच्छे से सोख ले। और थोड़ी देर के बाद फिर हम आपको एक्सपेरिमेंट करके बताएंगे। तो यहाँ देखेंगे फ्रेंड्स, जो हमारा ये glue था वो फाइनली बन के रेडी हो गया है और आप इसकी चिपकन को देख सकते हो ज़बरदस्त। अब हम चलिए एक्सपेरिमेंट करते हैं। तो ये दो लकड़ी के पीसेस आप मेरे हाथ में देख रहे हो। सबसे पहले मैं आपको लकड़ी के पीस चिपका के दिखाता हूँ। तो यहाँ पर ये देखें, मैंने थोड़ा सा इसके ऊपर ये रख दिया है और इसको अब हम सूखने के लिए रख देंगे। कोई भी चीज़ चिपकाने के बाद पाँच या दस मिनट के लिए सूखने रख देना है। उसके बाद ये आप मेरे हाथ में ग्रेनाइट देख रहे हो पत्थर, ये भी बड़ी आसानी से आप इससे चिपका सकते हो। और ये मैं एक्सपेरिमेंट लाइव प्रूफ आपको दे रहा हूँ ताकि आप जब खुद घर पे करो तो आपको ना लगे कि भाई ने फेक वीडियो बनाई थी। उसके बाद ये आप एमडीएफ बोर्ड है मेरे हाथ में, ये देख सकते हो। एमडीएफ बोर्ड को भी मैं यहाँ आपको चिपका के दिखा देता हूँ। तो अगर वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों में लाजमी शेयर करिएगा इस वीडियो को। उसके बाद ये जो हमारी पीवीसी की जो प्लास्टिक है, इसको मैं यहाँ जो वायरिंग ओपन वायरिंग करते हैं, इसको मैं आपको चिपका के दिखा रहा हूँ। और ये इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि आप इससे समझ जाएँ कि कूलर और प्लास्टिक के लिए तो बहुत रामबाण है ये। उसके बाद जो आपके घर की लीकेज होती है, जो बारिश होती है तो पानी इसकी मदद से अंदर जाता है और फिर वो टपकती है आपकी छत, उसके लिए बहुत ज़बरदस्त है ये। तो यहाँ आप देखें ये वाली जो ये लीकेज है, मैं इसको यहाँ पर थोड़ा सा हम इसके अंदर ये जो हमने glue बनाया है इसको glue इसके अंदर भर देंगे। और यकीन मानिए जब आप इसको एक्सपेरिमेंट आप घर पे करोगे तो प्लीज़ मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि किस किस भाई ने ये एक्सपेरिमेंट किया और किस किस का ये सक्सेसफुल हुआ। हंड्रेड परसेंट ये सक्सेसफुल एक्सपेरिमेंट है और यूट्यूब पे आपने बहुत सारी वीडियो देखी भी होंगी जो भाइयों ने बना के दिखाया है। तो चलिए अब हम फाइनली आपको दिखा देते हैं कि जो हमने चीज़ चिपकाई थी वो सूख गई हैं। हालांकि धूप नहीं निकल रही है, बारिश का मौसम हो रहा है, लेकिन फिर भी हमने एक घंटे के बाद मैं आपको ये वीडियो दोबारा बना के दिखा रहा हूँ। तो यहाँ देख सकते हो लकड़ी जो है बहुत ज़बरदस्त अच्छे से चिपक चुकी है। और उसके बाद जो हमारा ग्रेनाइट हमने चिपकाया था पत्थर, वो आप देख सकते हो कि एक पत्थर भी और भारी है, कितना ज़बरदस्त चिपक गया है इससे। तो इसकी मदद से पत्थर हो, लकड़ी हो, लोहा हो, कोई भी मटेरियल हो, इससे आप बना के चिपका सकते हो। यहाँ देखें जो एमडीएफ बोर्ड था वो भी बेहतरीन चिपक गया है और अब इसको हिलाने पर भी नहीं नीचे गिर रहा है। और ये हमारी प्लास्टिक जो ओपन वायरिंग के काम आती है, तो ये देखें ये भी इसके अंदर अच्छे से चिपक गया है। अब हमने जो छत की जो लीकेज थी उसको जो हमने भरा था तो वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ देखें ये कुछ इस तरीके से सूख जाएगा और ये waterproof है, हंड्रेड परसेंट नुस्खा आजमाया हुआ है, मैंने ख़ुद अपने घर पे इसको इस्तेमाल किया था, तो फिर मैंने इसके बाद ही ये वीडियो शूट किया है। तो आप इसको बनाएं और अच्छे से इस्तेमाल करें, यकीन मानें बहुत अच्छा है। तो I hope कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नीचे कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा कि प्लीज़ इस वीडियो को देखने के बाद किस किस भाई ने घर पे ये एक्सपेरिमेंट किया और सक्सेसफुल हुआ। मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें and thank you for watching.